नमस्कार, स्वागत है आप देख रहे हैं Manchaha News में, मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। स्टार प्लस के टीवी सीरियल दिल तो हैप्पी है जी में काम कर चुकी अभिनेत्री shejal Sharma ने आत्महत्या कर ली है। आइए बताते हैं कारण कि आत्महत्या करने की वजह क्या थी इस अभिनेत्री की इतनी की कि इतनी कम उम्र में आत्महत्या कर ली है। स्टार प्लस के टीवी सीरियल दिल तो हैप्पी है जी में काम कर चुकी अभिनेत्री shejal Sharma ने आत्महत्या कर ली। खबर है कि घर में फांसी लगाकर Suicide किया है। बताया जा रहा है कि सेजल कुछ समय से पर्सनल लाइफ में काफ़ी परेशान चल रही थी, जिसके जिसके कारण उन्होंने एक कदम उठाया और आत्महत्या कर ली। बताया जा रहा है कि सेजल का सीरियल दिल तो हैप्पी है जी कुछ महीने पहले बंद हो चुका था। इसी शो में काम कर चुकी अभिनेत्री डोनल बिष्ट ने shejal Sharma की मौत की पुष्टि करते हुए मीडिया को बताया कि उनकी मौत की खबर सुनकर काफ़ी दुख हुआ है। डोनल ने कहा कि है सेजल ने लिप के पहले शो में काम किया था और मैंने लिप के बाद शो में ज्वाइन किया था। ऐसे में मुझे उनके साथ काम करने का मौका तो नहीं मिला, मगर शो को कोई एक्टर के उनके बारे में काफ़ी बात किया है और बताया जा रहा है कि वो काफ़ी अच्छी खुश मिजाज दिल की थी, लेकिन उनका ये फैसला कहीं ना कहीं फैंस को निराश करने वाला है, जिसकी वजह से उनके फैंस काफ़ी नाराज़ हैं। वहीं उन्होंने आगे कहा कि सीरियल के तमाम लोग मेरे लिए एक परिवार की तरह थे और सारे लोग उनका इस तरह अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर लेना काफ़ी दुखद है। सीरियल में shejal Sharma के भाई का किरदार निभाने वाले अंश बागरी ने भी मीडिया से बात करते हुए बताया कि हमने सीरियल में नौ महीने तक साथ में काम किया था। जब मुझे सुबह सुबह उनके एक दोस्त का फ़ोन आया तो मुझे उनकी मौत पर यकीन नहीं आया। मुझे लगा कि खुद सेजल ने फ़ोन करके मेरे साथ कोई फ्रैंक कर रही है, ताकि खबर को सुनने के बाद मेरा रिएक्शन कैसा हो जान सके। अंश ने सेजल की फितरत के बारे में बात करते हुए कहा कि वो एक बेहद जिंदा दिल और खुश मिजाज लड़की थी और परेशानियों का मुकाबला करना बखूबी जानती थी। अंश ने कहा कि उसने मुझे कभी खुलकर तो किसी परेशानी के बारे में नहीं बताया, मगर काम को लेकर उसकी परेशानी का अंदाज़ा तो मुझे था। इंडस्ट्रीज़ में यह बहुत आम बात है, लेकिन सेजल अक्सर कहा करते थे कि उसे अपने माता-पिता और अपने भाई के लिए कुछ करना है, लेकिन अचानक उनकी आत्महत्या के फैसले के बाद इंडस्ट्रीज़ में काफ़ी नाराज़गी देखी जा रही है। अचानक उसके आत्महत्या करने के बाद पूरा इंडस्ट्रीज़ परेशान है। इतनी कम उम्र और इतनी अच्छी परफॉर्मेंस देने के बाद भी सेजल आत्महत्या करना कहीं ना कहीं ये साबित करता रहा है कि कोई ना कोई ऐसी बात थी जिसकी वजह से सेजल को आत्महत्या करना पड़ा।
बताते चलो कि दिल तो हैप्पी है जी में सेजल सीमी खोसला का किरदार निभा चुकी है। इस सीरियल में वो अंश बागरी उर्फ रॉकी की बहन के किरदार में दिखी थी। दिल तो हैप्पी है जी के सेजल का पहला टीवी सीरियल था। टीवी सीरियल से पहले सेजल कुछ कमर्शियल में भी काम कर चुकी हैं। सेजल ने Aamir Khan, Rohit Sharma और हार्दिक पांड्या के साथ एड में भी काम किया है। इसके साथ ही सेजल ने आज़ाद परिंदे नाम की वेब सीरीज़ में भी काम किया था। इसी प्रकार की और भी खबरों से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार।